फ्रेंड्स, मौसम चेंज हो रहा है और मौसम चेंज होने पर हमें नज़ला, खांसी, जुकाम पकड़ लेता है। तो ऐसे में हमें चाहिए एक इम्यूनिटी बूस्टर। तो उसके लिए हमने बनाई है ये गोलियाँ। ये गोलियाँ कैसे बनानी है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है 100 ग्राम अदरक। अदरक आप ताज़ा ही लाइएगा, तो ये ताज़ा अदरक है। अदरक के बारे में किसी को भी बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये हमारे नज़ले जुकाम खांसी में कितना फ़ायदेमंद है और एक ये इम्यूनिटी बूस्टर भी है। अदरक से हमें बहुत फ़ायदे होते हैं, बहुत ही गुणकारी है। हमने यहाँ पर अदरक को धो लिया था। धोने के बाद हमें इसका उतारना है छिलका। सारे अदरक का छिलका उतारने के बाद इसके हमने पीस करने हैं, छोटे-छोटे कट लगा के इस तरीके से। अदरक हमारा यहाँ पे सारा कट चुका है। अब हम यहाँ पर लेंगे एक मिक्सी जार। मिक्सी जार में हम इन सारे अदरक के टुकड़ों को डाल देंगे। हमें यहाँ पर इसका बनाना है एक पेस्ट। पेस्ट बनाने के लिए हम इन अदरक के टुकड़ों में थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे। दो या तीन चम्मच, ज़्यादा पानी हमें यहाँ पर ऐड नहीं करना है। तो चलिए इसका मैं यहाँ पर पेस्ट बनाकर लेके आती हूँ। पेस्ट हमारा यहाँ पर बनके तैयार हो गया है। और ध्यान रहे, आप जब ये पेस्ट बनाएं तो इसको जितना हो सके उतना बारीक कर लें और पानी की मात्रा हमने बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं डालनी है, सिर्फ हमारा अदरक पीस जाए, हमें इतनी ही पानी की मात्रा इसमें डालनी है, दो या तीन चम्मच। जिस हिसाब से मैंने अदरक लिया था, ये देखिए पेस्ट हमारा इस तरह का जूसी होना चाहिए, इसमें गांठें वगैरह बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पर हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे। कढ़ाई हो या फिर एक इस तरह का पैन हो, जिस तरह का मैंने लिया है। इसमें हम यहाँ पर डालेंगे देसी खांड। ध्यान से फ्रेंड, देसी खांड, आप चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर आपको खांड नहीं मिलती है आपके एरिए में तो आप यहाँ गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक कटोरी खांड ली है, आप यहाँ पर एक कटोरी गुड़ भी ले सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़े कर कर। अगर आप इस रेमेडी को चीनी से बनाएंगे तो ये फ़ायदा बिल्कुल नहीं देगी। ये आयुर्वेदिक रेमेडी है तो इसमें हमें खांड या गुड़ ही यूज़ करना है। और जो हमने अदरक का पेस्ट बना के रखा था वो भी अब यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। हमारी जो यहाँ पर आँच है इस टाइम हमने बिल्कुल कम की हुई है। कम आंच पे हमें ये सारा प्रोसेस करना है। हमें आँच बिल्कुल भी मीडियम और तेज़ नहीं करनी है।
अब इसको हम धीरे धीरे से इस तरीके से हिलाएंगे मिलाएंगे और ये जो आयुर्वेदिक रेमेडी है ये हमारी बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाती है। कम आंच पे ये सारा प्रोसेस करना है हमारा। हमारी चीनी यहाँ पर कैरामलाइज होना शुरू हो गई है और देखिए मेरे जो अदरक का पेस्ट था उसमें ये एक दो गांठें रह गई हैं जो मुझे नहीं दिखाई दी थी, मैंने चम्मच से उनको निकाल दी है, नहीं तो बाद में हमारी इनकी जो गोलियाँ हैं वो नहीं बन पाएगी। अगर आपके भी अदरक के पेस्ट में इस तरीके से बाद में अदरक की गांठें नज़र आए तो आप उन्हें ध्यान से चम्मच से निकाल दीजिएगा। देखिए हमारे यहाँ पर खांड और हमारा जो अदरक का पेस्ट था वो बढ़िया से कैरमलाइज्ड हो गया है। अब यहाँ पर हमने आधा चम्मच काला नमक डाला है और ये फ्रेंड्स सभी को पता है काला नमक हमारे गले के लिए और हमारे पेट के हाजमे के लिए कितना फ़ायदेमंद है। और एक चम्मच हमने यहाँ पर जीरा डाला है, जीरा पाउडर। जीरा पाउडर भी हमारे हाजमे के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और एक ही चम्मच हमने यहाँ पर काली मिर्च पाउडर डाला है। काली मिर्च हमारे नज़ले खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद है, ये किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। चाहे कितनी भी पुरानी हमारी खांसी हो, अगर काली मिर्च का हम उपयोग करते हैं तो वो इससे बिल्कुल ठीक हो जाती है। तो हमें इन सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हमने ले लिया है कटोरी में थोड़ा सा पानी। हम इसकी एक बूंद इसमें टपका कर देखेंगे। अगर हमारी जो ये बूंद है, अगर इसकी हमारी गांठ सी बन जाती है, मतलब ये गोल गोल हो जाती है, गोली सी बन जाती है, तो ये मिक्सचर हमारा यहाँ पर बन के रेडी है। तो यहाँ पर गांठ बन गई थी, मिक्सचर हमारा रेडी हो गया था, गैस हमने कर दिया बंद। अब मैंने यहाँ पर एक ले लिया है बटर पेपर। बटर पेपर ना हो आपके पास तो आप कोई भी इस तरह का पेपर ले सकते हैं। उस पर मैंने देसी खांड थोड़ी सी हाथों से बुरका दी है और चम्मच की सहायता से हमें जो ये पेस्ट बनाया है इसकी हम छोटी-छोटी इस तरीके से मात्रा इस पे रखते जाएंगे। आपको ये काम फटाफट करना होगा, बहुत जल्दी करना होगा क्योंकि ये फिर जमने लगता है। ऊपर से भी मैंने इसमें थोड़ा सा खांड डाल दिया है। अब फटाफट आप इसकी गोली बना दीजिए उंगली की सहायता से। ये बहुत जल्दी ठंडा होने लगता है, तो आप हल्के हल्के गर्म में ही इस तरीके से इनकी गोलियां बना दीजिए और बहुत ईजिली ये बन जाती है। फ्रेंड, ये सच में इतनी गुणकारी है और इतनी टेस्टी बनती है कि बच्चे बड़े इसका सभी सेवन कर सकते हैं। आपने अगर एक बार ये गोलियां बनाकर बदलते सीजन में घर में स्टोर कर ली तो आपको छोटी-मोटी दिक्कतों के लिए डॉक्टर के पास बिल्कुल नहीं जाना पड़ेगा। और देखिए बनने के बाद ये गोलियां हमारी इस तरह की बनती है। इसमें आपको और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
तो फ्रेंड, अगर आपको मेरी ये आयुर्वेदिक रेमेडी पसंद आई हो तो और रेमेडीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जिन्होंने अभी तक बदलते मौसम के लिए कोई भी तैयारी नहीं की है तो उनसे निवेदन है कि आप इस तरह की गोलियाँ बना के अपने घर में रख लीजिए। सच में ये बहुत काम आने वाली है। आपको कोई भी इंग्लिश टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको खांसी, जुकाम, नज़ला हो, आप इसे तुरंत लीजिए। आपका जो गला है वो बहुत हल्का हल्का महसूस होगा। सिर्फ एक ही गोली से इतना असर पड़ेगा, आपका जो गले का भारीपन है वो बिल्कुल तुरंत ख़त्म हो जाएगा। तो अगली वीडियो और अगली रेमेडीज़ में हम दोबारा मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए thanks.